नमस्ते और आप सभी का स्वागत है मेरे को नए youtube वीडियो में। I hope आप सभी अच्छे होंगे। कल मैंने डेडलिफ्ट लगाया था और मेरी अभी लोअर बैक पूरी सोर है, जो कि एक्सपेक्टेड था। मैं जानता था कि वो होगा ही, क्योंकि डेडलिफ्ट तो मैं यूजुअली करता नहीं हूँ और इतने दिनों के बाद, महीनों के बाद कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली थोड़ी बहुत सोर होगी ही होगी और थोड़ी बहुत टाइटनेस भी है लोअर बैक में। बट कोई दिक्कत नहीं, आज वैसे भी हमारा आर्म्स का workout है तो आराम से निकल जाएगा, कोई हेवी ड्यूटी एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा नहीं रहती है आर्म्स में। हाँ, कल हमारे ऐसे स्क्वाट्स लेग्स है तो थोड़ा बहुत डेफिनेटली उसमें फील होगा लोअर बैक, बट कल तक तो फिर भी काफ़ी अच्छे तरीके से रिकवर हो जाएगी हमारी लोअर बैक। और यही होता है, किसी मूवमेंट को आप अगर बहुत महीनों के बाद कर रहे हो तो जैसे उसके सेकेंडरी मसल्स होते हैं, प्राइमरी मसल्स तो सोर होंगे ही होंगे, सेकेंडरी मसल्स भी सोर हो जाते हैं। जैसे डेडलिफ्ट कर रहे हो आप तो आपके ग्लूट्स, हैम्स, लोअर बैक काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होती है, तो वो भी सोर हो जाते हैं। वैसे ही अगर आप स्क्वाट्स बहुत महीनों के बाद करो तो आपके क्वाड्स बहुत ज़्यादा सोर होंगे, ग्लूट्स बहुत ज़्यादा सोर होंगे। बट हमें हर 2-3 महीने थोड़ा बहुत एटलीस्ट स्विच करते रहना चाहिए एक्सरसाइज, क्योंकि क्या होता है एक ही मूवमेंट को आप करते रहो करते रहो, बॉडी यूज हो जाती है काफ़ी उस मूवमेंट से, आपके मसल्स काफ़ी अडेप्ट कर जाते हैं 2-3 महीनों के बाद। तो थोड़ा बहुत चेंज करोगे, मसल भी अच्छा रिस्पॉन्ड करेगी, प्रोग्रेस भी स्लो स्लो होगा लेकिन होते रहेगा। और जब से मैं थोड़ा बहुत अपना workout में थोड़ा बहुत चेंज किया, एक्सरसाइजेस को शफल कर दिया है, और जैसे मैं फ्लैट बेंच करता था पहले स्मिथ मशीन पे, तो मैंने भी फ्लैट को स्टार्ट किया, सबसे पहले एक्सरसाइज करना प्राइमरी एक्सरसाइज बना दिया chest में, तो थोड़ा बहुत उसमें प्रोग्रेस हो रहा है, chest भी थोड़ी बहुत अच्छी हो रही है और स्ट्रेंथ बढ़ रहा है, मसल्स बढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली प्रोग्रेस होते रहेगा। और एटलीस्ट मेरे एक्सपीरियंस में तो यही होता है, 2-3 महीनों में जब भी मैं चेंज करता हूँ थोड़ा बहुत अपने एक्सरसाइज को, तो प्रोग्रेस मुझे इंस्टेंटली कुछ दिनों तक तो स्टार्टिंग में जल्दी दिखता है, आगे स्लो हो जाए वो बात अलग है, लेकिन स्टार्टिंग में तो बूस्ट मिलता है। एक दो सेशन के बाद धीरे धीरे लोअर बैक भी हमारी यूज हो जाएगी, तो अभी जितनी सोर है, अभी जितनी टाइटनेस है उसमें उतनी नहीं रहेगी, वो धीरे धीरे कम हो जाएगी, क्योंकि बॉडी की फिर क्योंकि बॉडी अडेप्ट कर जाएगी तब तक काफ़ी मसल्स काफ़ी यूज टू हो जाएंगे। तो या हाँ, सो फिफ्थ रेप ऑलमोस्ट आ गया था, बट कोई बात नहीं, इसलिए पहला वाला जो सेट था उसके साथ मैंने 8 रेप्स निकाले थे। पिछले वाले सेशन तक 7 रेप्स आते थे, बट इस सेशन में 8 आए, तो डेफिनेटली प्रोग्रेस है। और फिफ्थ रेप भी काफ़ी हद तक आ गया था, तो डेफिनेटली प्रोग्रेस हो रहा है and we will keep pushing ourselves. और अगले 1-2 सेशन में I think कि 5 रेप्स भी आ जाएंगे। So close grip bench press होता है ख़त्म। अभी चलते हैं हम पुश डाउन करेंगे, और आज सोचो रो पुश डाउन करने का, तो वो करते हैं।
सो हमने ट्राइसेप की 3 एक्सरसाइजेस की, बाइसेप की 2 एक्सरसाइजेस, और बाइसेप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज मैं नहीं करता हूँ, सिर्फ 2 करता हूँ, और वो भी 5 सेट टोटल। तो 5 सेट मैं इसलिए भी करता हूँ क्योंकि कल जैसे हमने बैक ट्रेन किया, आपके bicep as a secondary muscles back के होते हैं तो बहुत ज़्यादा वो इन्वॉल्व होते हैं ऑलरेडी, कहीं ना कहीं उनमें माइक्रो टीयर्स होते हैं, उनमें ब्रेकडाउन होता है, तो ऑब्वियसली उतना हेवी जाने की ज़रूरत नहीं, बाइसेप उतने ज़्यादा वॉल्यूम देने की ज़रूरत नहीं है। आप 1-2 एक्सरसाइजेस करो बहुत है, 5 से 6 सेट that's enough. और बाकी ट्राइसेप की बात रही तो वो आपके आर्म्स के ऑलमोस्ट 60 to 70% होते हैं, तो अगर आर्म्स को बड़ा दिखाना है ट्राइसेप पर काम करो, और वो भी आपका जो लॉन्ग हेड रहता है उस पर। ऐसे तो लॉन्ग हेड सभी एक्सरसाइज में टारगेट होता है, जैसे क्लोज ग्रिप हो गया और आपका row push down, tricep push down सब में हिट होता है। और मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ कि हर बॉडी पार्ट के एक कंपाउंड एक्सरसाइज पकड़ो और उसे 2 से 3 महीने तक स्पैम करो पूरा अच्छे तरीके से, उनमें प्रोग्रेस करो, रेपिटेशन बढ़ाओ, हेवी उठाओ उनमें, और वो जो हेवी वेट होगा ना आपके मसल्स में, वो थिकनेस, वो डेंस मसल देगा वही आपको, और वो स्ट्रेंथ भी आपको इंक्रीज़ करने में काफ़ी हेल्प करेगा, जो कि आपके बाकी आइसोलेशन लिफ्ट में भी आपको मसल बिल्ड करने में काफ़ी हेल्प करता है। सो हैमर कर्ल होता है ख़त्म, एक फोरआर्म की एक्सरसाइज करेंगे, रिवर्स बाइसेप कर्ल, उसके बाद हमारा एक्सरसाइज होगा डन।
So one of the best exercise for arms. कुछ नहीं करना है, जैसे आप बाइसेप कर्ल करते हो, एल्बो फिक्स रखते हो, लेके आते हो, बस अपने ग्रिप को रिवर्स कर दो, उसी तरह से करना है, स्लो नेगेटिव और पीक कॉन्ट्रैक्शन में होल्ड करो। बहुत मज़ा आएगा आपको ये एक्सरसाइज करने में। और इजी बार के साथ करो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि स्ट्रेट बार से करोगे रिस्ट पे थोड़ा सा लोड आएगा, रिस्ट पे हो सकता है पेन हो, इसलिए बेटर है सेफ रहने के लिए ईजी बार से करो, रिस्ट पे थोड़ा कम लोड आएगा।
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be.
लोगों ने नॉर्मल fitness को या फिर इवन मसल बिल्डिंग को, फैट लॉस को बहुत ज़्यादा ओवर कॉम्प्लिकेट कर दिया है। वो सोचते पता ही है क्या ऐसी चीज़ है कि मुझे कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ओवर कॉम्प्लिकेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नॉर्मली फिट रहना है, चाहे आप gym आओ नहीं, आप रह सकते हो फिट बिना gym आए भी। बस मेक श्योर कि आप अपना diet क्लीन रख रहे हो और कोई भी दिन में किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो जिसका आपका कैलोरीज बर्न हो रहा है। और अगर आपका गोल है कि मसल बिल्ड करना है, gym जाना है, थोड़े बहुत मसल बिल्ड करने हैं, इतने कि हाँ मुझे टी शर्ट जो मैं पहनता हूँ थोड़ा बहुत फिट हो जाए, और तो अगर आपका गोल सिर्फ इतना है तो जो आप नॉर्मल घर का खाना खाते हो उसी में कुछ प्रोटीन ऐड कर दो, अंडा ऐड कर दो, चिकन ऐड कर दो, वेजिटेरियन हो तो पनीर उसमें ऐड कर दो, टोफू डाल सकते हो, वे प्रोटीन का बजट है तो वे प्रोटीन ले सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस है। तो ओवर कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, अगर आपको प्रोफेशनली bodybuilding करना है, डजेंट मैटर नेचुरल या फिर अननेचुरल, या फिर आपको उस 1% वाले ग्रुप में जाना है जहाँ पे इन्फ्लुएंसर आपको देखने को मिल जाएंगे, तब डेफिनेटली आपको बहुत सारी चीज़ सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा पुश करना पड़ेगा अपने आप को, mentally and physically both. Food weigh करके खाओ, हर चीज़ को ट्रैक करो, ट्रेनिंग, diet, बहुत कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, एक प्लान लेके चलना पड़ेगा। तो अगर आपको प्रोफेशनली bodybuilding नहीं करनी या फिर इवन पावर लिफ्टिंग नहीं करनी है तो नॉर्मल fitness, नॉर्मल थोड़ा बहुत मसल बिल्डिंग के लिए आपको ओवर कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत नहीं चीज़ों को। मसल बिल्ड करना है, इनफ प्रोटीन खाओ, फैट लॉस करना है, थोड़ा कैलोरी डेफिसिट में आ जाओ, क्लीन खाओ, कैलोरीज बंद करो, एक्स्ट्रा स्टेप्स चलो बस। लोगों ने हर चीज़ को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया और ओवर हाइप भी कर दिया है। जैसे वे प्रोटीन है, लोगों ने उसे भी ओवर हाइप किया हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा कि उसका ज़रूरत नहीं है, उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है बहुत सारे लोगों को, मैं भी लेता हूँ क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट है, मुझे अपना प्रोटीन गोल हिट करना रहता है तो इसलिए लेता हूँ। अब जिसकी प्रोटीन गोल ही है 100 120, ग्राम, तो उसे वे प्रोटीन की ज़रूरत नहीं है, वो खाने से भी ले सकते हैं बहुत बार। अगर तब भी नहीं ले पा रहे तब लो डेफिनेटली, अगर ले पा रहे हो तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो सिर्फ गिन के 2 सप्लीमेंट लेता हूँ, वे प्रोटीन एंड क्रिएटिन, और साथ में कुछ मल्टीविटामिन जो कि मैं मेडिकल स्टोर से जाके लेता हूँ, ऑनलाइन नहीं मंगाता हूँ। वो भी मल्टीविटामिन मेडिकल स्टोर से जाके लूँगा, सस्ता पड़ता है और ज़्यादा इफेक्टिव भी होता है, ज़्यादा पोटेंट होता है। उसमें जो क्वांटिटी लिखी रहती है अलग अलग मिनरल्स की, एग्जैक्टली वही मिलेगी, अनलाइक जो कि आप ऑनलाइन मंगाओगे मल्टीविटामिन उससे। और बहुत सारे लोगों को लगता है कि जो इन्फ्लुएंसर्स है जिनकी फिजिक बहुत ज़्यादा अच्छी है वो कुछ एक्स्ट्रा कर रहे हैं, बट जैसे मैंने बोला, मैं या फिर कोई भी और इन्फ्लुएंसर है वो सेम सभी चीज़ें वही कर रहे हैं जो कि आपको बताते हैं। एटलीस्ट मैं तो वही करता हूँ, बट वही चीज़ है ना, आप ट्रेनिंग किस इंटेंसिटी से कर रहे हो, आपके लिए कौन कौन से एक्सरसाइज बेटर काम कर रहे हैं, किस टाइप का workout पैटर्न काम कर रहा है, diet कौन सी अच्छी काम कर रही है, फूड सिलेक्शन, ये सब बहुत सारी चीज़ें जो या तो आपका कोच बताएगा अगर आप हायर कर सकते हो तो, वरना आपको खुद ट्रायल एंड एरर के साथ साथ over a period of time खुद समझ में आएगी। तो देखो, अब घर पे बैठ के ये सोचते रहो कि क्या खाऊं नहीं खाऊं, कैसी ट्रेनिंग करो, चीज़ों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करोगे, ओवर कॉम्प्लिकेट करोगे, कभी कुछ नहीं होगा। gym आओ, भले रिजल्ट नहीं मिल रहा है लेकिन एटलीस्ट कंसिस्टेंट रहो, कुछ ना कुछ सीख के जाओ। सेम विद diet, घर जाओ, अलग अलग चीज़ें ट्राई करो, देखो किसमें आपका गट हेल्थ अच्छा रह रहा है, डाइजेशन अच्छी रह रही है और उससे आपको रिजल्ट्स मिल रहे हैं, तो वही चीज़ करो। और ऐसा नहीं होगा कि एक दिन या 2 दिन में आपको सभी चीज़ें मालूम पड़ जाएंगी, थोड़ा टाइम लगेगा, कुछ महीने लग सकते हैं या भी शायद 1 साल लग सकता है, बट अगर कंसिस्टेंट रहोगे तो ये तो श्योर है कि कभी ना कभी आप सीख जाओगे हर चीज़ खुद से। अगर नहीं रहे तो कभी नहीं होगा। इसलिए मैं बोलता हूँ कि कंसिस्टेंट रहना सबसे इम्पॉर्टेंट है। नहीं मिल रहा रिजल्ट फिर भी रहो, कुछ ना कुछ सीखोगे तो घर में बैठने से बेटर है। सो एनीवेज, अभी मैं कार्डियो कर रहा था क्योंकि कार्डियो भी बहुत ज़रूरी है। तो और जैसा मैं बोलता हूँ, आपका हार्ट का हेल्थ आपके बाइसेप के साइज से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अब अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, कीप ग्राइंडिंग, कीप पुशिंग, और जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Take care and signing off.